आप सबका स्वागत है। मैं हूँ भरत कुमार और हम देख रहे हैं me and my YouTube classes. तो आज हम बात करेंगे क्रिप्टो करेंसी के बारे में। क्रिप्टो करेंसी यानी जैसे Bitcoin और Dogecoin है। तो Bitcoin जैसे हम बात करें तो ये वर्चुअल करेंसी है। अब वर्चुअल करेंसी का मतलब ये होता है कि इसका ऑनलाइन स्टोरेज भी ऑनलाइन होता है। ये अपने रुपए की तरह समानता तो है, समानता भी है, लेकिन इसमें डिफरेंस है। क्यों? क्योंकि रुपया और डॉलर होता है, इसको हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, ठीक है ना। और इसी तरह जो क्रिप्टो करेंसी होती है वह वर्चुअल करेंसी होती है, जिसको पेयर टू पेयर यानी वन एक से दूसरे को ट्रांसफ़र की जाती है। तो इसमें होता क्या है कि जैसे अपना अपना रुपया भी है तो इसको ऑनलाइन में आता है, तो ऑनलाइन में आता है तो हमने वो रुपया न तो देख हाथ में लिया है, लेकिन उसको ट्रांजेक्शन हो जाता है। आपने जैसे कोई ऑनलाइन परचेज किया तो वो रुपया सीधा उसके पास गया, मतलब भेजा नहीं, लेकिन ऑनलाइन ट्रांजेक्शन हुआ। तो इसी तरह ये जो क्रिप्टो करेंसी है वो एक वर्चुअल करेंसी होती है, लेकिन अपनी जो करेंसी और इसमें क्या फ़र्क है, तो फ़र्क कॉमन सा एक फ़र्क है कि जो रुपया और डॉलर होता है उस पर किसी देश और किसी बैंक का आ, एक अधिकार होता है, यानी वो एक अधिकृत करेंसी होती है। लेकिन ये क्रिप्टो करेंसी है जैसे Bitcoin या Dogecoin, तो इस पर किसी का स्वामित्व नहीं होता, ये डिसेंट्रलाइज होती है। इस तरह से इस पर किसी का स्वामित्व नहीं, ये किसी अब किसी एक देश की नहीं होती है, यह एक तरह से जो इंटरनेट यूज कर रहा है उसके पास है तो वो इसका यूज कर सकता है। तो इस तरह से यह बिल्कुल टैक्स फ्री होती है, इस पर कोई टैक्स नहीं होता है, तो इस वजह से ये दोनों में फ़र्क होता है। अब बात करें Bitcoin की, तो Bitcoin की शुरुआत है वो 2009 से हुई थी और 2009 में 2009 में इसकी जो शुरुआत की थी, ठीक है ना, वो सतोशी नागा टकी ने की थी, इसकी शुरुआत की थी। इसी तरह जो Dogecoin है, Dogecoin की शुरुआत है वह 2013 में हुई थी, दिसंबर 2013 में हुई थी। और दिसंबर 2013 में इसको बिली मार्कस और जैक जैक्स पॉलीमर ने इसकी शुरुआत की थी। और ये इन दोनों में फ़र्क ये है कि जो Bitcoin है वो इससे पहले शुरुआत हुआ था और आज Bitcoin की जो प्राइस है वो हाई लेवल पे है। हाई लेवल का मतलब बात ये करें कि एक रुप एक Bitcoin की बात करें अगर भारतीय रुपए के बराबर तो बयालीस लाख समथिंग मिलाकर बात करें तो एक Bitcoin के बराबर होता है, ठीक है ना। लेकिन जो Dogecoin है वो शुरुआती फेज में है, मतलब शुरुआती मतलब स्टार्ट पहले हो गया था, लेकिन अब ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है और आज के समय एक Dogecoin बराबर पच्चीस रुपये या छब्बीस रुपये के आसपास पड़ता है। तो ये एक डिजिटल करेंसी है, तो इस पर किसी का भी स्वामित्व नहीं होता है। अब बात करें तो ये ध्यान रखना है कि एक जो Bitcoin है वह एक निश्चित मात्रा में यानी 21 बिलियन 21 बिलियन तक ही जो Bitcoin है वो इसकी माइनिंग की जाती है। अब ध्यान रखना ये सबते नहीं है, ये एक प्रोग्रामिंग होती है और प्रोग्रामिंग कंप्यूटर के द्वारा इसकी माइनिंग होती है, यानी बहुत सारे जो है इसकी माइनिंग में लगे होते हैं, हर एक को कोशिश करता है और जो जैसे ब्लॉक मिलता है तो ब्लॉक के आधार पे एक Bitcoin बनता है। और बहुत सारे लाखों में एक आध को ही Bitcoin की माइनिंग में सफलता मिलती है। जो सफलता मिलती है उसके पुरस्कार के रूप में उसको Bitcoin मिलता है। तो दो हज़ार चालीस तक Bitcoin है वह 21 मिलियन तक हो सकते हैं और ये समय के अकॉर्डिंग इसकी जो लिमिट मात्रा फिक्स कर दी गई है। और अब हम बात करें Dogecoin की, तो Dogecoin है उसकी कोई लिमिटेशन नहीं है। ये नहीं है कि भाई इसकी जैसे Bitcoin है वो बीस इक्कीस मिलियन के बराबर ही हो सकते हैं, इससे ज़्यादा Bitcoin वर्ल्ड में उपलब्ध नहीं होंगे और ये दो हज़ार चालीस तक इसकी माइनिंग की जा सकती है, यानी प्रोग्रामिंग करके इसकी हम प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन जो Dogecoin है इसके बारे में ऐसा कुछ नहीं है। अब ये ध्यान रखना है तो Dogecoin है ना, तो Dogecoin को यहाँ पे ये है कि एक मजाकिया अंदाज में शुरू किया गया था। दो विद्वान जैसे मैंने बात की अभी, बिली मार्कस और पायम पक्सर ये जो अपनी पाल्मर है उसके द्वारा, तो उन्होंने मजाकिया अंदाज में की थी। जो उनका एक प्रोफेशनल ये था कि ये एक सोशल करेंसी के रूप में हो, जिसको किसी भी माध्यम से देना हो तो इस पर टैक्स नहीं देना पड़ेगा, इस वजह से की गई थी। और Bitcoin है वो एक इकोनॉमी पर्पज़ और प्रॉफिटेबल माध्यम से की गई है। दोनों में फ़र्क तो कुछ नहीं है, बट ये ये ज़रूर फ़र्क है कि दोनों की वैल्यूएशन अलग है और दोनों का माध्यम एक अलग था, लेकिन दोनों की बेसिस है वो एक ही है। दोनों वर्चुअल करेंसी है और दोनों में किसी का स्वामित्व नहीं होता है। ये इंटरनेट पर दाता जिसके पास होते है वो उसको सिक्योर रखता है। और एलन मस्क जो पॉपुलर है बिजनेसमैन, उसके ट्वीट के बाद ही Dogecoin है वो ज़्यादा पॉपुलर होने लगा है। अब हम बात करें तो Bitcoin है, ठीक है ना, Bitcoin है वो अपनी मनी की तरह है, लेकिन इस पर ये डिसेंट्रलाइज किसी का मतलब प्रभाव नहीं होता है, तो इस वजह से ये एक प्रभावशील हो जाती है। अब यहाँ पे ध्यान रखें तो डी जो Bitcoin है ना, उसकी हम बात की कि सतोशी और नाकामोटो ने 2009 में इसकी शुरुआत की थी और इस पर किसी का अधिकार नहीं होता है। तो Bitcoin का इस्तेमाल हम ऑनलाइन पेमेंट के लिए करते हैं, ट्रांजैक्शन करने के लिए भी कर सकते हैं। और bitcoin peer to peer network speed पर काम करता है, जिसका मतलब है कि लोग एक दूसरे के साथ सीधा बिना किसी बैंक, क्रेडिट कार्ड या किसी कंपनी के सीधा ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो ये क्रिप्टो करेंसी की वजह से होता है, जिसमें Bitcoin को मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। तो Bitcoin को ट्रांजैक्शन करने, ट्रांजैक्शन में इस्तेमाल करने के लिए सबसे तेज़ और कुशल माना जाता है। बाकी का समय और टैक्सेस लगता है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है, तो सीधा बहुत ही स्पीडली और ग्लोबल पेमेंट के रूप में होता है। जैसे रुपया है वो अपने यहाँ अपने ही पेमेंट यहाँ पे शॉपिंग के यूज होता है, लेकिन अगर इंटरनेशनल बिजनेस या शॉपिंग करना है तो Bitcoin एक अच्छा माध्यम होता है जो ग्लोबल पेमेंट के रूप में इसको स्वीकार किया जाता है। अब बात करें तो बाकी जो करेंसीज है उसको ऑनलाइन ट्रांजैक्शन है तो बैंक के पेमेंट के माध्यम से होता है, जिसको हम फॉलो करना पड़ता है या बैंक के हिसाब से हमें उसको टैक्सेस को देख के करना पड़ता है। लेकिन Bitcoin में ऐसा इसका कोई स्वामित्व नहीं होता है, तो ट्रांजैक्शन एक पब्लिक टारगेट रिकॉर्ड के तहत होता है, जिसको हम ब्लैक चेन कहते हैं। क्या कहते हैं? सॉरी, ब्लॉक चेन, जिसके द्वारा इसकी सिक्योर जानकारी है वो वहाँ पे रहती है। अब Bitcoin आज का रेट हम बात करें तो मैंने आपको बताया है, अगर डॉलर में बात करें तो 11,855 डॉलर एक Bitcoin के बराबर है। तो Bitcoin वैल्यू बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये एक वर्चुअल करेंसी है तो ये बढ़ती और कम होती जाती है।
अब इसमें ये बात करें तो <clears throat> Bitcoin वॉलेट होता है, क्या होता है, एक वॉलेट होता है। Bitcoin को हम सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक स्टोर कर सकते हैं, इसके रखने के लिए Bitcoin वॉलेट की जरूरत होती है। और Bitcoin वॉलेट बहुत से प्रकार के होते हैं, जैसे desktop wallet, mobile wallet, online web based wallet, hardware wallet. इनमें एक वॉलेट का हम प्रयोग करते हैं, इसको एक मतलब कहने का मतलब है ना, जैसे अपना एक ऑनलाइन खाता होता है, ऑनलाइन अकाउंट होता है, जिसमें हम अपना सिक्योर करते हैं, अमाउंट सिक्योर करते हैं, जैसे पेटीएम वगैरह। अपने यहाँ पे पता है कि पेटीएम में हमारे इतने पैसे पड़े, तो अब फिजिकली में तो नहीं है लेकिन ऑनलाइन में इतना वो वॉलेट में पड़ा है। तो वैसे ही यहाँ पे जो ये Bitcoin और Dogecoin है, ये एक वर्चुअल वॉलेट में रहते हैं, ठीक है ना। ये वॉलेट है वो एड्रेस पर एक्सेस होते हैं, यानी इस एड्रेस का एक यूनिक पासवर्ड और लॉगिन आईडी होता है, जिससे हमारे पास वो कितने हैं हमें पता लगता है। इसका हम ऑनलाइन पेमेंट के थ्रू यूज कर सकते हैं। इसके अलावा Bitcoin जो खरीदना है और बेचना है तो इसके लिए अलग प्रोसेस होता है। तो हम यहाँ पे सीधे बात कर, यही करेंगे Bitcoin और Dogecoin है क्या, तो इसके बारे में आज का अपना जो टॉपिक था वो मैंने आपको बता दिया है कि जो ये है वर्चुअल करेंसी।